स्लीमती कहकेशन परवेन समाजिक आर्थिक रूप में उन्नती होगी मोहदै किसी भी चीजों का अगर निर्मान होता है तो उससे पहले उसकी डिजाइनिंग होती है मैं बताना चाहती हूँ के गन्राज की डिजाइनिंग जो हुई थी वो हमारे बिहार के वैशाली में हुई थी और वैशाली को कहा जाता है गन्राज की जन्नी बिहार हमेशा कलाओ संस्कीती में उसने अपनी पहचान बनाई है और पूरी दुनिया को अपनी तरफ आकरशित करने का काम किया है प्राचीन भारत में कलाओ संस्कीती ने विश्व में भर में अपनी पहचान मौरे सामराज ने भी बनाया है जो आज की कलाउस की स्थेतर में हमें गौरफपून करती है इतिहास गवा है इस बात का इसलिए वर्तमान को हमेशा ऐसे गौरफपून पलों का आधर करना चाहिए मैं मान्य मंत्री जी से अपने दिल से नहीं बलके तहे दिल से ये गुजारिश करती हूँ ये दरखास करती हूँ कि ये वो बौद है और अशोका की सरजमी है और कर्म भूमी है आप वहाँ पर भी NID का संस्था का वहाँ पर नीव डालें जिससे वहाँ के लोगों के अंदर छीपी भी परतिभा सामने आएगी और इनका समाजिक और आर्थिक रूप से ये मजबूत होंगे और उनके जो कला को निखेड़ने का काम और करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया करशन जी का विशेस्ता ये है कि अभी भी कुछ कहने का ओसरम को मिलता नहीं वो समय पे संग्रूड करते हैं डाक्टर बंदा प्रकेश